देश में चल रहें लोक सभा चुनाव की प्रक्रिया में पांच फेज की बोटिंग हो चुकी है अब सर्फ दो फेज 25 मही और एक जून की बोटिंग बाकी है चार जून को नतीज आएंगे लेकिन अससे पहले राजनीतिक रणनीतिकार तमाम दावे कर रहे हैं ऐसे में मतदाता उलज कर रहे गया है राजनीतिक विशलेशक योगेंद्र यादव ने लुक सभचनाव को लेकर बड़ा दावा किया योगेंद्र ने कहा कि भाजपा जादूई आकड़ा नहीं छूपाएगी उसे 272 सीटे भी नहीं मिल रही है चुनाव में भाजपा को 90 से ज्यादा सीटों का नुकसान होता दिख रहा है दरसल एक इंटरव्यू में योगेंद्र यादव ने ये दावा किया कि मैं अपने 35 साल के तजुर्बे से कह रहा हूं कि भाजपा को इस बार 272 सीटे कताई नहीं मिल रही है और मैंने ये देखा कि उन्होंने भी कहा कि देखे मोदी जी की छवी में डेंट लगा है वो कह रहे हैं राम मंदिर उस तरह का इशू नहीं वो कह रहे हैं उस तरह और बीजे पी के अगेस्ट एक तरह का इंटी इंट्री इंक अपने किशोर के दावो का भी जिक्र किया उन्होंने कहा कि मैंने आम तोर पर देखा है कि प्रशांद किशोर अपने राजनितिक रुजानों को अलग रख कर मुल्यांकन करते हैं प्रशांद किशोर मोदी जी की छवी में डेंट लगा रहे हैं राम मंदिर उस तरह का मुद्दा नहीं है वो कह रहे हैं कि बीजे पी के खिलाफ एक तरह की इंकममेंसी है लेकिन बीजे पी की सीट 303 से बढ़ कर ये बात तर्क संगत नहीं लगती कॉंग्रस बहुत जगा पर डामेज नहीं कर पा रही है एक दो जगा नुकसान पहुंचाते दिख रही है बंगाल में सीधा मुकाबला बीजे पी और टीमसी में है मैं यहां ड्रा मानता हूँ उरीशा में बीजे पी इंप्रूव कर रही है उन्होंने दावा किया कि बिहार में एंडिये को कम से कम 15 सीटों का नुकसान होता दिख रहा है आपको बता दे कि चुनाव रनीतिकार प्रशांत किशूर ने मंगलवार को एक इंटिव्यू में द 303 सीटों के करेब या उससे जादा सीटों पर जीत हासिल कर सकती है जब तक नौर्थ और वेस्ट की जो 260 सीटे जीते हुए है उसमें कम से कम 80 या 169 हार है अब अगर भाजपा को नौर्थ और वेस्ट में 100 सीट हारना है तो कैसे हार सकते हैं पांच पार्टिया है जिनका स् हम जो 200 सीटों पर हैं इंक्रूडिंग साउट वहीं हम विपक्षी पार्टियों की बात करें तो सपाध्यक्ष अखलेश यादव ने कहा कि देश की कुल सीटों पर बीज़ेपी केवल 143 सीटे जीत रही है शायद ये भी जादा है जनता इनको 140 सीटों के लिए तरसा देग कॉंग्रेस अध्यक्ष मलिका अर्जुन खरके ने कहा कि यदि भाजपा 400 पार बोल रही है तो ऐसा मुम्किन नहीं है अगर ऐसा हुआ तो समझीए कुछ गड़बड है इनकी 200 से ज्यादा सीटे नहीं आ रही वहीं अंत्रिम जमानत पर बाहर चुल रहे सीएम अर्विन के इज्रिवाल का कहना है कि जैसे जैसे पांच में चरण का चुनाव पूरा हो चुका है वैसे वैसे साफ हो चुका है कि मूदी सरकार जा रही है और इंडिया कटबंदन की सरकार आ रही है फिलहाल किसकी बात में कितना दम है ये तो चुनाव प्रणाम ही बताएंगे आगे क अपडेट के लिए देखते रहें न्यूस वर्ल्ड इंडिया